Good morning all students. Today we will read about your second poem geography lesson. हम आज आपकी बुक की जो सेकंड poem है Geography लेसन उसे रीड करेंगे पेज नंबर थर्टी फोर पे। तो स्टूडेंट्स ये जो आपकी poem है ये जो मतलब जिस तरीके से अपन किसी प्लेन में या जेट प्लेन में इनमें बैठते हैं तो और वो जैसे जैसे ऊपर उड़ता जाता है ना तो हम लोग क्या करते हैं ऊपर की ऊंचाई से नीचे का जो ग्राउंड एरिया होता है, हमारी जो भूमि होती है लैंड होती है, उसे देखते हैं। हम जैसे जैसे ऊपर जाते जाते हैं तो हमें मतलब बहुत ऊंचाई से ग्राउंड नज़र आता है, हमारा एरिया नज़र आता है कि किस तरीके से यहाँ पे घर बने हुए हैं और कितने मतलब वेल प्लान है सब कुछ। और मतलब जो ये जग मतलब है ना ज्योमेट्री ज्योमेट्री टाइप से जो डिज़ाइनें दी हुई है, वो सब मतलब कितने वेल डन तरीके से डेवलप किया हुआ है, उसे बनाया गया। और फिर हम और ऊपर जाते जाते हैं तो हमें आ, सब कुछ नज़र आता है नदी झील वगैरह सब नज़र आती है। और हम उसके बारे में सोचते हैं कि मतलब ये किस तरीके से सिटी को डेवलप किया हुआ होगा किस और ये जो हमारे जो देश के बीच में जो दरारें हैं जो दीवारें बनी हुई है बाउंड्री बनी हुई है वो किस लिए है? मतलब हमारे साथ माइंड में बहुत सारी चीज़ें आती है उन सबको देख करके। तो ये चैप ये poem जो है आपकी ये इसी से रिलेटेड है। तो हम अपनी poem को रीड करके देखते हैं कि इसमें क्या बताया गया है। When the jet sprang into the sky, it was clear why the city had developed the way it had seen it scaled six inches to the mile. Students जैसे मतलब जेट अब इसमें बताया हुआ है कि जब jet sprang into the sky sprang यानी ऊपर चढ़ना यानी राइज होना उठना ऊपर की तरफ़ तो जैसे जैसे जेट ऊपर की तरफ़ जाता है आकाश में तो वो क्या होता है? सिटी को एकदम से क्लियरली दिखाता है पूरी तरीके से सही तरीके से शो करता है। हम उसमें से आराम से आसानी से बहुत क्लियरली तरीके से हमारी सिटी को देख सकते हैं। And had developed the way it had seen it scaled six inches to the mile. तो जो मत और फिर हम हम उसे देखने के बाद हमें कैसा लगता है कि मतलब कितने अच्छे तरीके से इसको डेवलप किया हुआ है, कितने अच्छे वे में इसको विकसित किया हुआ है। और उसे देखने पर ऐसा लगता है कि जो मतलब वन मेल है वो किसमें कन्वर्ट हो गई है? सिक्स इंच के स्केल में कन्वर्ट हो चुकी है। मतलब ऐसा लगता है पूरे जो वन मेल में जो एरिया है वो सिक्स इंचेस में ही फैला हुआ है, ऐसा फील होता है देखने पे ऊपर से। About what सॉरी एक minute. There seemed an inevitability about what on ground had looked unplanned and without style when the jet sprang into the sky. और फिर जब जैसे ही जेट ऊपर जाता जाता है तो ऐसा लगता है, मतलब ऐसा प्रतीत होता है कि मतलब सब कुछ बिना किसी अनिवार्यता के बना हुआ है, बिना किसी प्लान के बना हुआ है, बिना किसी तरीके के बना हुआ है और कहीं भी कुछ भी बना रखा है, मतलब जहाँ पे जो बनना चाहिए वहाँ पे वो नहीं और कहीं भी कुछ भी बना रखा है, ऐसा लगता है। और बिना किसी स्टाइल के ग्राउंड में कुछ भी बनाया जा रहा है, मतलब सब कुछ हैफेजार्ड था, मतलब बिना सोचे समझे बनाया हुआ था। When the jet sprang into the sky, और जहाँ जैसे मतलब जेट जैसे जैसे ऊपर स्काई में जाता जाता है तब ऐसा लगता है। When the jet reached 10,000 feet, it was clear why the country had cities where the rivers ran and why the valleys were populated. जब जेट थाउजेंड फीट यानी कि थाउजेंड फीट ऊपर चला जाता है तब हमें क्लियरली पूरी कंट्री नज़र आती है, ठीक है। और फिर उसके बाद हमें समझ आता है कि हमारी जो सिटीज़ हैं वहाँ मतलब उन्हें क्यों इस तरीके से बनाया हुआ है, मतलब और ये जो नदियाँ हैं इतनी सारी वो सब किस तरीके से, और हमारे मतलब उन सबको देखने के बाद हमें ये लगता है, हमें ये पता लगता है कि जो मतलब हमारा जो एरिया है, हमारी जो लैंड है, भूमि है, उस पर कितने एरिए में पानी है, कितने एरिया में भूमि है और कितना ज़्यादा पानी है और कितने ज़्यादा एरिया में मतलब ये जो पॉपुलेशन है वो रहती है। तो उसमें हमें ये दिखाई देता है कि कितने एरिया में क्या है नदियाँ वगैरह है और जो समतल एरिया है ना वहाँ पे कितने एरिया में घाट वैलीज, तो वैलीज हैं घाटियाँ, समतल एरिया जहाँ पे पॉपुलेशन रहती है, जन मतलब लोग रहते हैं, उसमें कितने में रहते हैं। तो ये सब हमें उसके थाउजेंड फीट ऊपर जाने के बाद ये सब प्रतीत होता है, ऐसा लगता है। The logic of geography that land and water attracted man was clearly delineated when the jet reached 10,000 feet. मतलब उस लैंड को देखने के बाद, भूमि को देखने के बाद हमें क्या लगता है, क्या पता लगता है कि जो इस समतल एरिया में जो लोग रहते हैं, पानी के पास इस भूमि पे जो लोग रहते हैं वो यहाँ किस लिए रहते हैं। तो मुझे जो Geography का जो लॉजिक है वो ये है कि जो लैंड है और जो पानी है, भूमि और पानी दोनों को इंसान को, दोनों इंसान को अट्रैक्ट करती है, मतलब आकर्षित करती है, इसलिए वो लोग वहाँ पर रहते हैं। ये हमें क्लियरली सब कुछ समझ में आन आता है जब जेट टेन थाउज़ेंड फीट ऊपर चला जाता है और उसके बाद उसको देखने पर हमें सब कुछ समझ में आने लगता है। When the jet rose six miles high, it was clear the earth was round and that it had more sea than land. तो जब जेट और ज़्यादा ऊपर जाता है सिक्स माइल्स हाई और ज़्यादा मतलब ऊपर चला जाता है तब हमें और ज़्यादा समझ में आता है क्लियर तरीके से कि जो अर्थ है वो क्या है राउंड है गोल है और इसमें क्या है इसमें भूमि से ज़्यादा समुद्र है सी है यानी पानी है। ये हमने स्टार्टिंग में भी पढ़ा था कि मतलब हमें जेट जैसे जैसे हाई उसमें ऊपर जाता है तो हमें उसका ये पता लगता है कि हमारा जो धरती है, हमारी जो धरती है उस पर क्या है, पानी ज़्यादा है और भूमि कम है। तो ये सिक्स माइल्स हाई पे जाने पर जेट में हाई पे जाता है जेट, तब हमें नज़र आता है। उसके बाद आगे देखते हैं। But it was difficult to understand that the man on the earth found causes to hate each other, to build walls across cities and to kill. From the from that height it was not clear why. अब अब हमें जेट इतना ऊपर चला जाता है तो उसके बाद हमें ये सब तो समझ में आता है कि जो इसमें जो हमारी जो अर्थ है वो गोल है और इसमें जो जो लोग मतलब जो जिस जो एरिया में जो लोग रहते हैं उस एरिया को किस तरीके से ज्योमेट्रिक डिज़ाइन के तरीके से उसे प्लान किया हुआ है, कहाँ पे कौन सी चीज़ बनाई हुई है, ये सब हमें सब समझ में आता है। हमारी पृथ्वी गोल है और इसमें बजाय भूमि के समुद्र ज़्यादा है, पानी ज़्यादा है, हमें सब समझ आता है। लेकिन हमें ये समझ में नहीं आता है, इतना ऊपर जाने के बाद भी ये समझ नहीं आता है कि जो हमारी अर्थ है, हमारी जो पृथ्वी है, उस पे जो लोग रहते हैं, जो इंसान रहते हैं, वो एक दूसरे से इतनी नफ़रत क्यों करते हैं, इतनी नफ़रत करते हैं कि मतलब एक दूसरे को ये मारने तक को तैयार रहते हैं। और इन्होंने अपने अपने एरिया में क्या बना रखी है, बहुत बहुत बड़ी बड़ी दीवारें बना रखी है। इतना एक दूसरे से हेट क्यों करते हैं, इतनी ऊंचाई पर जाने के बाद भी हमें ये सब समझ में नहीं आया है कि ये लोग इतनी नफ़रत क्यों करते हैं। तो स्टूडेंट्स, हमारी जो ये poem है वो यहाँ पे कंप्लीट होती है। अब आपकी इसमें क्वेश्चन आंसर्स हम कंप्लीट करेंगे। फर्स्ट देखना, फाइंड थ्री और four phrases in stanzas one and two which are likely to occur in a geography lesson. तो आपको बच्चों फर्स्ट और सेकंड स्टेंजा में ये मतलब दो या तीन फ्रेजेस ढूंढने हैं जो लाइट मतलब बहुत ज़्यादा Geography लेसन को बताते हैं। तो इसका आंसर है Some phrases are likely to occur in a geography lesson. तो फर्स्ट देखो अब आप, the city develop the way had, second it scaled 6 inches to the mile, and third cities where the rivers ran valleys were populated. ये आपको मैंने तीन फ्रेजेस बताए हैं जो आपको फर्स्ट और सेकंड स्टेंजा में Geography लेसन को बताते हैं। Again I repeat it, the city developed the way had, it scaled 6 inches to the mile, cities where the rivers ran, valleys were populated. तो हमारा जो फर्स्ट लेसन लेस मतलब जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो यहाँ पे कंप्लीट होता है। Now second question, see from the window of an aeroplane the city appears. जब हम, अ, जो एरोप्लेन के विंडो से देखते हैं तो हमें सिटी किस तरीके से नजर आती है, किस तरीके से प्रतीत होती है, दिखाई देती है। तो, अ, ये हमें इस तरीके से दिखाई देती है। जो आपका सी वाला है थर्ड नंबर का, वो इसमें सही है, as developed as in necessary, उसको उसी तरीके से विकसित किया हुआ है जैसे जैसे उसकी ज़रूरत है। तो ये इसमें आपके सी करेक्ट है। और उसके बाद में मार्क द आपके जो थर्ड क्वेश्चन है उसको देखो, which of the following statements are examples of the logic of geography. तो इसमें आपको जो Geography के जो लॉजिक हैं उनमें से, अ, टिक करना है उस आंसर पे। तो आपका जो फर्स्ट आंसर है, फर्स्ट, थर्ड एंड फोर्थ जो सेंटेंस है वो आपका Geography लेसन का लॉजिक है। तो देखो, there are cities where there are rivers, and now third, third it is easy to understand why valleys are populated, and fourth it is difficult to understand why humans hate and kill one another. तो ये आपके तीन सेंटेंस है जो Geography के लॉजिक पे कम्प्लीटली वो होता है। और उसके बाद है, uh, mention two things that are, and हाँ सॉरी, आपके जो फिफ्थ वाला है ना, the earth is round and it has more sea than land, ये भी आपके Geography के लॉजिक को बताता है। तो जो आपका फो-, फिफ्थ वाला है इस पे भी आप टिक कर लीजिए, इस पे भी आपको टिक करना है। उसके बाद जो आपका फोर्थ क्वेश्चन है उसको देखिए, आपको यहाँ पे टू थिंग्स मेंशन करनी है, clear from the height, not clear from the height. तो हमें ऊपर ऊपर और ऊपर जाने पर क्या-क्या क्लियर होता है, मतलब क्या-क्या समझ में आता है और क्या-क्या समझ में नहीं आता है। तो हमें स्टूडेंट्स बहुत अच्छे से क्लियरली तरीके से सब कुछ समझ में आता है, वो सब है। Earth is round, it has more sea than land, cities are developed the way Why people live near rivers. और हमें ये सब समझ आता है, लेकिन जो हमें समझ नहीं आता है वो है why people hate each other, why we build across the city. जो लोग हैं वो एक दूसरे से नफरत क्यों करते हैं और उन लोगों ने अपने बीच में जो दीवारें हैं वो क्यों बना रखी है। सो, यहाँ पे हमारी जो poem है वो कंप्लीट होती है।